Hi everyone guys, how are you all. आज हम करने वाले हैं art and crafts of Jammu and Kashmir पर इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमारा PrepJK के ऐप पर jkpsi के मॉक टेस्ट को परचेज़ कर सकते हैं जो आपको वन डबल नाइन में मिलेंगे। इसमें आपको पाँच मिलेंगे फुल लेंथ मॉक, प्लस आपको बहुत सारे एडिशनल मॉक टेस्ट मिलेंगे। Twenty above additional mock test हमने रखे हैं डिफरेंट सेक्शंस पर, जैसे कि इंटरपर्सनल स्किल्स पर हमने अलग से मॉक टेस्ट वहाँ पर दिया हुआ है, इंग्लिश का साइनोनियम हो गया, एंटोनियम हो गया, ऐसे बहुत सारे सेक्शन जो इंग्लिश के हैं अलग से हमने उस पर भी मॉक टेस्ट रखे हैं। पीडीएफ्स भी मिलेंगे आपको, वहाँ पर वीडियोस मिल जाएंगे। जितने भी टॉपिक्स होंगे अलग-अलग से, Indian and world geography, history हो गया, पॉलिटी हो गया, j&k रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट हो गया, सभी डिफरेंट टॉपिक्स पर आपको अलग-अलग से मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, उनके पीडीएफ मिल जाएंगे। सो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि जो जम्मू एंड कश्मीर का पेंटिंग स्टाइल है वो इनमें से कौन से पेंटिंग स्टाइल के अंदर आता है। पहला ऑप्शन है पहाड़ी painting style, Rajasthani painting style, Mysore painting style, Tanjore painting style. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है हमारे पास painting styles of Jammu and Kashmir come under the Pahari painting style, तो A will be the correct answer. और ये जो पहाड़ी पेंटिंग स्टाइल है ये ओरिजिनेट हुआ था seventeen to nineteen century from Jammu to Garhwal in the Himalayan state of India. और ये जो है ना ये मिनिएचर स्टाइल ऑफ पेंटिंग है, ये भी आपको याद रखना है, मिनिएचर स्टाइल ऑफ पेंटिंग है ये, ठीक है। सो या ये याद रखते हैं हम लोग। और इसी के साथ मैं आपको बता दूं इसका जो ओरिजिन है पहाड़ी स्टाइल ऑफ पेंटिंग का, ये मुगल स्टाइल ऑफ पेंटिंग से ओरिजिनेट हुआ है और इन्फ्लुएंस हुआ है राजपूती पेंटिंग से भी। So A will be the correct answer. Next question guys हम लोगों के पास है, बसोली टाउन जो है वो कौन सी district of Jammu and Kashmir में लोकेटेड है। बसोली टाउन की बात की जा रही है। ऑप्शंस आपके पास है कठुआ, किश्तवाड़, उधमपुर या फिर श्रीनगर। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है बसोली, एक टाउन आपको कठुआ में देखने को मिलेगा। So A will be the correct answer, ठीक है। ड्यूरिंग सेवनटीन्थ एंड एटीन सेंचुरी में बसोली जो है एक great centre of painting emerge हुआ था, जिसको बसोली स्कूल ऑफ पेंटिंग के नाम से भी जानते हैं और इसको कंसिडर किया जाता है first school of Pahari painting. Basohli को कंसिडर किया जाता है फर्स्ट स्कूल ऑफ पहाड़ी पेंटिंग, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। इसमें जो थीम्स होती हैं, ये जो बसोली की जो पेंटिंग्स होती हैं इसमें जो थीम होती हैं वो गीता गोविंदा एंड रामायणा से आप ले सकते हो। गीता गोविंदा और रामायणा की थीम से ये इंस्पायर रहती है। So A will be the correct answer guys. और और एक एग्जांपल मैं आपको दे देती हूँ कि एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल इस पेंटिंग स्टाइल का है डिपिक्शन ऑफ रासा मंजारी या फिर बाउकेट ऑफ डिलाइट जिसको कहते हैं, जिसको 1664 एडी में बनाया गया था। ये एक लव लॉन्ग पोइम था जिसको फिफ्टीन सेंचुरी में भानुदत्ता ने लिखा था और इसको पेंट किया था देवी दासा ने under the patronage of Raja Kirpal Singh, Raja Kirpal Singh या राजा किरपाल पाल, ये नाम है इनका, ठीक है। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी, A will be the correct answer. Next कह रहे हैं कि Basohli painting, Basohli school of painting emerge हुआ ड्यूरिंग कौन सी कौन सी सेंचुरीज में, मैंने अभी आपको बताया कौन सी सेंचुरी में Basohli school of painting emerge हुआ था। Second and third century, seventh and eighth century, seventeenth and eighteenth century, nineteenth and twentieth century. इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, सेवनटीन्थ और एटीन्थ सेंचुरी में। So C will be the correct answer. Next question हम लोगों के पास है, the painting of Rasa Manjari was painted by. अभी अभी मैंने आपको बताया था ये जो रसमंजारी पेंटिंग है ये किसने पेंट की थी, राजा कृपा पाल ने, देवी दासा ने, सुल्तान जैनुल आबदीन ने, none of the above. So yes, अभी हमने इसको डिस्कस किया, इसको पेंट किया था देवी दासा ने। So B will be the correct answer. और किसके, किस राजा के अंडर किया था, under the patronage of Raja Kirpal Pal के, ठीक है। सो यहाँ पे B will be the correct answer. Next question है, Jasrota place lies in which district of Jammu and Kashmir. Jasrota wildlife sanctuary Jasrota ने पढ़ी थी, जो कहाँ पर थी, श्रीनगर, जम्मू, बारामूला, कठुआ। सो जसरोता जो है ये आपको देखने को मिलेगा कठुआ में। So D will be the correct answer. Moving to the next question हम लोगों के पास है, Jasrota style of painting has a similarity with which style of painting, Basohli, Kangra, Maokot, none of these. So इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हम लोगों के पास होगा Kangra style. So B will be the correct answer, ठीक है। जसरोता प्लेस कठुआ डिस्ट्रिक्ट में आता है और लेट एटीन्थ या अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में इसको इमर्ज किया गया था। सिमिलैरिटी है Kangra, Kangra style of painting के साथ। और शंगारी रामायणा पेंटिंग सीरीज को प्रोड्यूस किया गया था जम्मू में during the seventeenth and early eighteenth century में। यहाँ पे B will be the correct answer. Next question हम लोगों के पास है, Nain Sukh was a famous, famous artist of which style of painting. So जो नैन सुख है वो इनमें से कौन से स्टाइल ऑफ पेंटिंग के फेमस, फेमस आर्टिस्ट हैं। ऑप्शंस आपके पास दिए गए हैं जसरोता, मनकोट, कांगड़ा, बसोली। इसका जो आंसर है वो है अभी अभी जो हमने देखा जसरोता, ठीक है। Nainsukh was one of the famous artist of the style of painting and who was a patronage under the Raja Balwant, Raja Balwant of Jasrota, इसके अंडर पे ये काम करता था, ठीक है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आपको बता दी। सो नेक्स्ट जो हम लोगों के पास क्वेश्चन है वो है नीम कलाम क्या है, एम्ब्रॉयडरी है, पर्शियन टेक्निक है, वुडवर्क है, पेपर माशी वर्क है। नीम कलीम गाइज हम लोगों के पास एक पर्शियन टेक्निक है पेंटिंग का। So B will be the correct answer, B. अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम लोगों के पास।
Next question guys है important types of shawl of Kashmir are pashmina, jamawar, ring, all of these. तो इनमें से important types of Kashmiri shawl की बात हो रही है, ये सभी इंपॉर्टेंट टाइप्स है शॉल जो कश्मीर में अवेलेबल होते हैं। So D will be the correct answer. ये जो डिफरेंट टाइप के शॉल है जो यहाँ पे दिया गया है, इसके साथ केल गोट जो है ना वो मेन सोर्स होता है पश्मीना शॉल का, ये आपको याद रखना है। इस पे क्वेश्चन भी है, ठीक है। यहाँ पे देखो नीचे यही वाला क्वेश्चन पूछा है कि kale goat is a main source of jamawar shawl, pashmina shawl, ring shawl, none of the above. अभी अभी बता दिया, it is the main source of pashmina shawl, so B will be the correct answer, B. अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है the threads of which shawl are dyed before weaving. तो इनमें से कौन से शाल के जो थ्रेड्स होते हैं उनको डाई किया जाता है बुनने से पहले? शाहतूश, कन्नी, जामा, जमावार, पश्मीना। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जमावार शॉल्स, ठीक है। इसके जो थ्रेड्स होते हैं इसको डाई किया जाता है before weaving, so C will be the correct answer. ऐसे क्वेश्चन आते हैं छोटे मोटे एग्जाम्स में। Chain stitch work is done by, chain stitch work is done by aari, hook, needle या फिर बोथ। सो, फटाफट से कमेंट बॉक्स में बता दो answer that chain stitch work कैसे किया जाता है गाइस। तो ये किया जाता है किससे? हुक से, ठीक है। हुक, आरी, ये इन दोनों से किया जाता है। सो यहाँ पे D will be the correct answer, D, ठीक है। और इसको हम लोग जलक दोसी भी कहते हैं, जलक दोसी वर्क, जलक जलक दोजी वर्क, ठीक है। सो नेक्स्ट जो हम लोगों के पास क्वेश्चन है वो है zalak dozi is a type of, ये किस टाइप का है? वुड वर्क है, एम्ब्रॉयडरी है, मेटल वर्क है, none of the above. So ये क्या है हम लोगों के पास, आप लोगों ने बताना है। तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर है ये एम्ब्रॉयडरी वर्क होता है, इससे हम एम्ब्रॉयडरी क्रिएट करते हैं शॉल्स पर। So B will be the correct answer. Next question है which of the following is an important type of embroidery work of Jammu and Kashmir? Phulkari, Sojni, Kashik kashidkari, all of these. तो इनमें से कौन सा जो है जम्मू कश्मीर का इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ एम्ब्रॉयडरी है? ये तीनों ही है। So D will be the correct answer. Next question हम लोगों के पास है which type of embroidery work is most delicate and beautiful in Jammu and Kashmir. Most delicate कह रहे हैं और ब्यूटीफुल भी है। ऑप्शंस है फुलकारी, सोजनी, चेन स्टिच या फिर क्रीवल। इसका जो आंसर है वो है Sojni. So B will be the correct answer. Sojni is the most delicate and beautiful embroidery work जिसको सालों लग जाते हैं एक शॉल को कंप्लीट करने में, ठीक है। मेनली ये पश्मीना शॉल, वुलन शॉल या फिर सलवार कमीज़ पर किया जाता है थिन निडल्स के द्वारा। सो इसका आंसर बी बनेगा। Moving to the next question हम लोगों के पास है which type of embroidery work takes years to complete even one shawl. अभी अभी मैंने आपको बता दिया सोजनी, फुलकारी, काशिदारी या फिर जलक दोजी। इसका आंसर है Sojni. So A will be the correct answer. Next question है calico painting is mainly done in which places of Jammu and Kashmir.
सो कैलिको पेंटिंग सबसे पहले तो ये एक टाइप ऑफ ब्लॉक प्रिंटिंग होता है जो मेनली किन डिस्ट्रिक्ट्स में किया जाता है। ऑप्शन है सांबा, जम्मू, श्रीनगर या फिर बोथ ए एंड बी। इसका जो आंसर है वो है both A and B, Samba में भी जम्मू में भी। So D will be the correct answer. ठीक है जी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following rulers introduce the carpet industry into the into the Kashmir valley. Kashmir valley में कारपेट इंडस्ट्री को इनमें से कौन से रूलर ने इंट्रोड्यूस किया था? अकबर, राजा कृपाल पाल, जैनुलाब्दीन, देवी दासा। इसका जो आंसर है वो है Zainulabdin. So B will be the correct answer. Next question guys हम लोगों के पास है Khabdan pile carpet got its origin from which place. तो ऑप्शंस आपके पास दिए गए हैं Tibet, China, Bangladesh, none of the above. इस क्वेश्चन का क्या आंसर बनेगा? खाबदान पाइल कारपेट जो है इसका ओरिजिन तिब्बत से है। So A will be the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट uh, जो क्वेश्चन हम लोगों के पास है वो है Khabdan pile carpet is very famous in which region of Jammu and Kashmir. So actually guys ये जम्मू एंड कश्मीर का अब नहीं है, ये लद्दाख का है। तो आप जम्मू एंड कश्मीर को यहाँ से काट दो, डायरेक्टली किस रीजन में है तो आपको ये याद रखना है लद्दाख। ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में आ सकते हैं जहाँ पर आपको ओवरऑल इंडिया का आपको art and craft पूछा होगा। ठीक है, art एंड कल्चर का भी एक आपका वो है कंपोनेंट है। सो नेक्स्ट है kal buffy is a type of. Kal buffy क्या है आप लोगों के पास? ऑप्शंस आपके पास दिए गए हैं। आ, ये नोटेड कारपेट है, एम्ब्रॉयडरी वर्क है, पेपर माशी वर्क है या फिर वुड वर्क है। कल बफी आपके पास एक नोटेड कारपेट है। So A will be the correct answer. Knotted carpet है, इनको हाथ से बनाया जाता है, इसको कश्मीर रग भी कहते हैं या फिर कल बफी भी कहते हैं। A will be the correct answer. Next है a type of rug which is made by recycling old woollen blanket, इसको क्या कहते हैं? तो ऑप्शंस आपके पास है नंबा, नोटेड कारपेट, गब्बा या फिर सगडुल या फिर सग जीडान। इसका जो आंसर है ये है हमारे पास गब्बा। ठीक है, गब्बा made of made by recycling old woollen blankets जो कि धोए जाते हैं, फिर माइल्ड किए जाते हैं, फिर डाई किए जाते हैं डिफरेंट कलर्स में, और ये कश्मीरी फ्लोरल पैटर्न्स इस पर आपको देखने को मिलेगा। So C will be the correct answer. Next है at which place emporiums having large variety of namdas are located? Jammu Kashmir, Srinagar या फिर सांबा। तो emporiums in Srinagar have a large variety of namdas, so B will be the correct answer. B. ये क्या होते हैं? नमदा फेल्टेड रग्स जो हैं ये फ्लोर कवरिंग होते हैं जो कश्मीर वैली में बहुत ज़्यादा फेमस है। मेनली वूलन या फिर कॉटन फाइबर्स के बनाए होते हैं। They are very less expensive और स्मॉलर uh, होते हैं साइज में than the carpets. So B will be the correct answer. Sagdul is a type of, ये क्या है? सगडुल क्या है हमारे पास? ब्लैंकेट है, वुड वर्क है, एम्ब्रॉयडरी वर्क है, none of the above. So ये हमारे पास ब्लैंकेट होता है। So A will be the correct answer. ठीक है, सकडुल को हम यूज़ करते हैं एज अ ब्लैंकेट और ये सिक्स स्ट्रिप से बना होता है, वेयर एज जो सक जीडान है वो एक स्प्रेड शीट है जो कि रूम्स में लगाया जाता है, रूम्स की जो वॉल होती है और किचन में, और लद्दाखी घरों में ऐसा होता है। So A will be the correct answer. Next है paper mache craft was introduced in the Kashmir valley by which of the following rulers. Paper mache को किसने इंट्रोड्यूस किया था कश्मीर वैली में? ऑप्शन है ख्वाजा, नक्शबंद, अकबर, जैनुलाब्दीन या फिर नन ऑफ द अबव। तो इसको भी इंट्रोड्यूस किया था जैनुलाब्दीन ने। So C will be the correct answer. Central Asia से आप कह सकते हैं कि इसको लेकर आए थे। So C will be the correct, C will be the correct answer. Next question guys हम लोगों के पास है which place is famous for copper vessels in Jammu and Kashmir. Copper vessels के लिए इनमें से कौन सी जगह फेमस है? फतेह कादल, सांबा, कठुआ या फिर बारामूला। सो, इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हम लोगों के पास क्या है? Fateh Kadal area of Srinagar is very famous for copper vessels. So A will be the correct answer. A. Next question है which place is famous for its precious and semi precious jewellery of both traditional and modern designs? Baramulla, Srinagar, Jammu and Kathua. So इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या हो जाएगा? श्रीनगर जो है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस है for its precious and semi precious jewellery of both traditional as well as modern designs. So B will be the correct answer. Next है Sondas is a type of wood work, embroidery work, wedding ornament, none of the above. So Sondas क्या है हम लोगों के पास, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बेसिकली लद्दाखी वुमेन जो है वो ये एक वेडिंग ऑर्नामेंट को पहनती हैं जिनको सौंदस या ब्रांशिल भी कहते हैं, ठीक है। तो ये एक वेडिंग ऑर्नामेंट है। So C will be the correct answer. और ये लद्दाखी वुमेन्स पहनती हैं, अपने लेफ्ट शोल्डर पर फिक्स करके रखती हैं। इसमें कुछ गोल्ड सिल्वर के डिस्क भी होते हैं जो number of long silver strands के थ्रू कनेक्टेड रहते हैं। So C will be the correct answer. Next है wicker work is a type of. Wicker work किस टाइप का है? एम्ब्रॉयडरी वर्क है, वुड वर्क है, मेटल वर्क है या फिर आपके पास none of the above. So wicker work क्या है आपके पास, आपने बताना है, फटाफट से कमेंट बॉक्स में बता दो। हाँ, सो एक्चुअली गाइज मेरा पेन ख़राब हो गया था तो अभी मैं स्टाइलिश से टाइप करूँगी तो थोड़ा बड़ा बड़ा आपको दिखेगा। पेन टैब का पेन मेरा वर्क नहीं कर रहा है। सो या आपका क्वेश्चन था कि विकर वर्क जो है वो किस टाइप का है, वो एम्ब्रॉयडरी वर्क है, वो वुड वर्क है, वो मेटल वर्क है, नन ऑफ द अबव। तो ये एक टाइप का वुड वर्क है। सो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा बी, ठीक है। नेक्स्ट जो हम लोगों के पास क्वेश्चन है वो है floating boat house and shikaras of Kashmir are examples of which work? Walnut wood work, khatamband, willow work, bamboo work. So ये खत्मबंद का टाइप है, खत्मबंद का है, ठीक है। खत्मबंद एक ओल्ड craft है which is a speciality of Kashmir wood work, ठीक है। तो ये वुड वर्क आप इसको कह सकते हो खत्मबंद।
एंड यही है जो हम लोगों के पास बोट्स वगैरह में यूज़ होता है। सो यहाँ पे B will be the correct answer. Guys इसमें जो वुड यूज़ होता है वो दियोदार का होता है, ठीक है। अ, तो ये आपको याद रखना है कि देवदार का जो वुड है वो मेनली यूज्ड होता है इस वुड वर्क में। ख़त्म बंद से फ्लोटिंग बोट हाउसेस, शिकारा वगैरह बनाया जाता है। सो यहाँ पे B will be the correct answer. Next question है walnut wood craft was introduced in Kashmir by. तो जो ये वॉलनट वुड craft है ये कौन से रूलर ने इंट्रोड्यूस किया था कश्मीर में? शेख हमज़ा मखदूम, ज़ैनुल आबदीन अकबर या फिर राजा किरपाल पाल। सो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है Sheikh Hamza Makhdoom. So A will be the correct answer. And missionary during the period of Zainul Abidin in fifteenth century में भी हुआ था, बट मेनली इसको इंट्रोड्यूस किया था शेख हमज़ा मखदूम ने, ठीक है। So B will be the A will be the correct answer. Next है कि cane and bamboo are used in Jammu and Kashmir for. तो केन एंड बैम्बो का हम लोग क्यों यूज़ करते हैं जम्मू एंड कश्मीर में, किस चीज़ के लिए? Making decorative objects, making utilitarian objects, making house boats, both A and B. So इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हम लोगों के पास क्या हो जाएगा? केन एंड बैम्बो का हम लोग यूज़ करते हैं डेकोरेटिव ऑब्जेक्ट्स के लिए भी as well as utilitarian objects के लिए भी। So D will be the correct answer. इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डी, ठीक है गाइज। तो once again thank you so much. 32 question हम लोगों ने art and craft पर भी यहाँ पर डिस्कस किए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। सो जब तक मेरा पेन टैब ठीक नहीं हो जाता है तब तक मैं ऐसे ही आपको स्टाइलिश के द्वारा पढ़ाऊँगी। थोड़ा सा आपको राइटिंग में बड़ा बड़ा दिखेगा, आई थिंक <laughs> जिन लोगों को देखने में प्रॉब्लम हो रही थी अब उनको क्लियरली भी दिखेगा, बट राइटिंग में थोड़ा दिक्कत रहता है। बट चलिए जब तक वो रिकवर होगा या जब तक मैं नया मंगवाती हूँ तब तक इसी से आपको काम चलाना पड़ेगा। अगेन मैं आपको बता दूँ कि हमारा jkpsi का कोर्स को आप खरीद सकते हैं, या फिर जम्मू कश्मीर पर भी हमने अलग से हंड्रेड रुपीज़ का एक कोर्स लॉन्च किया है जिसमें जम्मू कश्मीर के बारे में सभी टॉपिक्स पर आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे, उनके पीडीएफ्स मिलेंगे और वीडियोस भी मिल जाएंगे, वो भी आप खरीद सकते हैं। या फिर साइंस का है, जनरल साइंस का एक टेस्ट है जो आपको मिलेगा हंड्रेड रुपीज़ का। गाइज़ पहले ही आपको मिल रहा था फिफ्टी नाइन रुपीज़ का, ठीक है। बहुत सारे बच्चों ने ख़रीद के रख दिया है अब, क्योंकि तब उसमें इतना मटेरियल एडेड नहीं था। अभी हमने काफ़ी सारी चीज़ें ऐड की हैं तो हमने प्राइस भी बढ़ा दिया है। जैसे जैसे इसमें चीज़ें ऐड होती जाएंगी प्राइस विल इंक्रीज़। सो मैं रिकमेंड करूँगी आप अभी से इन कोर्सेज़ को अपने पास ख़रीद के रख लो, इसका वैलिडिटी आपको काफ़ी लंबे टाइम तक देखने को मिलेगा, तब तक आपके एग्ज़ाम क्लियर भी हो जाएंगे, ठीक है। So yeah thank you so much and God bless you all.